Hello everyone, welcome back to our channel. आज हम पढ़ेंगे क्लास फोर्थ की पोएम The Naughty boy के क्वेश्चन आंसर्स, वर्ड मीनिंग और एक्सरसाइज देखेंगे। तो शुरू करते हैं। न्यू वर्ड्स हैं नॉटी। नॉटी का मतलब होता है शरारती या शैतान। फाउंड, फाउंड का मतलब होता है मिल गया या पाया। ग्राउंड, ग्राउंड का मतलब है ज़मीन या भूमि। मैरी, मैरी का मतलब है हैप्पी, आनंदित होना, ठीक है। चेरी, चेरी एक फ्रूट होता है लाल कलर का, जिसको हम चेरी बोलते हैं। वेटी, वेटी का मतलब होता है वजनदार। और वुडन, वुडन यानी लकड़ी का, लकड़ी की कोई भी चीज़ को हम वुडन बोलते हैं, ठीक है। अब आगे क्वेश्चन आंसर्स देखते हैं। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन पूछा है, from where did The Naughty boy come. जो Naughty boy है पोएम में, वो कहाँ से आया था? हाँ, अगर आपने इसकी एक्सप्लेनेशन वीडियो नहीं देखी है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहाँ से चेकआउट कर लेना, ठीक है। तो Naughty boy कहाँ से आया था? तो आंसर हो जाएगा The Naughty boy came from England. Naughty boy England से आया था। सेकेंड क्वेश्चन है, where did The Naughty boy go. Naughty boy कहाँ गया था? आंसर हो जाएगा The Naughty boy went to Scotland. Naughty boy Scotland गया था, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन है, why did he go there. Naughty boy Scotland क्यों गया था? तो आंसर हो जाएगा he went there to see its people and things there. वो स्कॉटलैंड क्यों गया था Naughty boy? वहाँ के लोगों को देखने के लिए, वहाँ की चीज़ों को देखने के लिए, ठीक है। क्वेश्चन फोर है, what did the boy wonder about. जो लड़का था, जो Naughty boy था, वो किस चीज़ को लेके आश्चर्य में था? तो आंसर, आंसर हो जाएगा the boy wondered that all the things found in Scotland were all the same as in England. वो इस चीज़ सोच के आश्चर्य में था कि स्कॉटलैंड में सारी चीज़ें वैसी ही थीं जैसे कि इंग्लैंड में थीं, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है let's listen. Listen to these instructions and follow them. अब नीचे कुछ सेंटेंस दिए हैं, कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए हैं जिसको आपको पढ़ के बस फॉलो करना है, कुछ भी नहीं है इसमें। जैसे नॉटी वॉक फॉरवर्ड, अब आपको एक शरारती चाल चलनी है आगे की तरफ। ऐसे ही नॉटी वॉक बैकवर्ड, फिर पीछे की ओर चलना है। फॉल डाउन, गिर जाना है। Do a funny trick, कोई भी फनी ट्रिक करनी है। वॉक ऑन टिप टॉज, यानी आपके अपने, अ, जो पैरों के पंजे हैं उस पर चलने हैं। ड्रैग योर फीट, फिर आपको क्या करना है, अपने पैर घसीट के चलना है। स्पिन अराउंड, चारों तरफ घूम जाना है। जंप लाइक अ हॉर्स, जैसे कि घोड़ा उछलता है वैसे आपको भी कूदना है। वॉक विथ योर शूज़, अब आपको अपने शूज़ पहन के चलना है। Shuffle your feet, shuffle your feet का मतलब भी वही होता है, पैर घसीट के चलना है या पैरों को अदला बदली करके चलना।
उसको हम सफल your feet बोल सकते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं let's talk. Let's talk में क्वेश्चन आंसर पूछा है। फर्स्ट क्वेश्चन है what do you think the naughty boy would see in India. आपको क्या लगता है कि अगर Naughty boy इंडिया में आता, भारत में आता, तो क्या सोचता इंडिया को देखकर? तो आंसर आपको अपनी खुद की वर्ड्स में बताना है कि आप क्या लिख सकते हो उसके बारे में कि Naughty boy क्या सोचता। तो आंसर क्या हो जाएगा, the naughty boy would be amazed to see the monuments and temples in India. अगर Naughty boy इंडिया में आता तो वो ये देख के अचंभे में पड़ जाता यहाँ के जो मंदिर हैं और जो मॉन्यूमेंट्स हैं, मॉन्यूमेंट्स का जो मेमोरी, मेमोरेबल थिंग्स बनी हुई हैं हमारे इंडिया में, वो देख के बहुत आश्चर्य में पड़ जाता है। देखो यहाँ नॉट, नॉट लिखा है, ये नॉटी कर लेना, N A U G H T Y हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, have you been to another place recently, what is it like, how is it different from your own place. अब आपने ये क्वेश्चन पूछा है कि क्या आप रिसेंटली यानी हाल ही में क्या आप कोई दूसरी जगह, ऐसी जगह गए हैं और वहाँ पे आपको क्या पसंद है, कोई ऐसी जगह जहाँ जो आपकी जगह से थोड़ी सी अलग हो। तो आ-, अगर आप गए हैं तो आप उस चीज़ के बारे में वहाँ बताइए कि वहाँ आपको क्या अच्छा लगा और क्या चीज़ अलग है वहाँ, ये सब आपको इस आंसर में बताना है। जैसे कि मैंने यहाँ लिखा है, ये एग्जाम्पल के तौर पे दिया गया आंसर है, आप अपने ओन वर्ड्स में लिख लेना, ठीक है। जैसे yes I have been to Bangalore last month, it is beautiful place as compare to my city, the climate of Bangalore is very pleasant, ठीक है। तो यहाँ मैंने बेंगलोर के बारे में बता दिया कि हाँ मैं लास्ट मंथ में गई थी, वो बहुत अच्छी जगह है और वहाँ का जो क्लाइमेट है वो भी बहुत अच्छा रहता है। ऐसे आप भी जो भी जगह गए हों आप वहाँ की जगह का नाम लिखिए, वहाँ के बारे में कुछ बता दीजिए, ठीक है। अभी थर्ड क्वेश्चन है, all cultures have their own folk songs in which each line is repeated. This line is sung in a chorus. Sing a folk song in your own language. अब आपको ये बताना है कि हर एक कल्चर में एक फोक सॉन्ग होता है, ठीक है। फोक सॉन्ग होता है जिसकी लाइन क्या बार बार रिपीटेड रिपीट होती है और वो लाइन किसके द्वारा गाई जाती है, कोरस के द्वारा। कोरस हम कह सकते हैं कि जो गाने वालों का समूह होता है उसको हम कोरस बोलते हैं। तो वही एक सॉन्ग आपको गाना, एक फोक सॉन्ग गाना है आपकी खुद की लैंग्वेज में, आप जहाँ भी रहते हैं वहाँ का एक सॉन्ग, एक फोक सॉन्ग आपको गाना है। तो ये क्वेश्चन जो है वो आपको खुद करना है क्योंकि इसमें आपको फोक सॉन्ग गाना है अपनी खुद की लैंग्वेज में, आपकी जो भी लैंग्वेज है उसमें आपको वो गाना गाना है, ठीक है। अभी नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट क्या है, word building. Naughty is a describing word, can you find more describing words in this maze. अब नीचे क्या है ये देखिए, ये जो मेज दी गई है इसमें आपको डिस्क्राइबिंग वर्ड्स दिए हैं, जैसे कि नॉटी एक डिस्क्राइबिंग वर्ड है, वो बताता है कि लड़का नॉटी है यानी शरारती है। ऐसे ही डिस्क्राइबिंग वर्ड इस मेज पे हमें ढूंढना है, ठीक है। तो हम देखते हैं क्या-क्या मिलता है इस मेज में। तो यहाँ देखिए क्या-क्या मिला है हमें, ब्यूटीफुल, ठीक है, ugly, naughty, good, healthy, rude, swift and strong, ठीक है। तो ये सारे वर्ड्स हमको मिल गए हैं, तो ऐसे आप फाइंड कर लेना। अब इसमें क्या दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, now write these words here. अब जो भी हमने मेज में जो वर्ड्स फाइंड किए हैं वही वर्ड्स हमें नीचे फिल इन द ब्लैंक्स में लिखने हैं। जैसे कि the people, sorry, the peacock is a beautiful word, तो यहाँ डैश में क्या आ जाएगा, ब्यूटीफुल, ठीक है। ऐसे बी है, Pinocchio is a naughty puppet, तो यहाँ क्या आ जाएगा, naughty. C, I saw an dash squirrel हो जाएगा, तो यहाँ क्या, अगली स्क्वेरल, ठीक है। डी हो जाएगा morning exercise make you healthy, a glass of milk makes your teeth strong, Rita's rude behaviour annoyed me, Rahul does not eat green vegetables, therefore his eyesight is weak. तो ये सारे वर्ड्स हमारे आ गए इस फिलअप्स में, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं, let's write, can you write 6 things that are made of wood. अब आपको नीचे कोई ऐसी 6 चीज़ें लिखनी हैं जो कि लकड़ी की बनी होती हैं। आप कुछ भी लिख सकते हो, यहाँ मैंने कोई 6-7 चीज़ें बता दी हैं, आप ये भी लिख सकते हो, बाकी इनके अलावा भी लिख सकते हो जो आप जानते हो। जैसे कि मैंने यहाँ लिख दिया chair, table, book shelf, bench, cupboard, bat, hockey stick. इनके अलावा भी आप लिख सकते हो, डोर होता है जैसे कि, और भी बहुत सी चीज़ें होती हैं, आप वो लिख देना, ठीक है। अभी नेक्स्ट देखते हैं, look at the words given below and put them under the thing that they are. Balloon, chair, table, eraser, shirt, pencil, toys, car, trousers, knife, scissors, cap. अब नीचे ये कुछ चीज़ों का नाम लिखा है। अब आपको क्या करना है, उसमें बताया गया है कि आपको कैटेगरीज में बांट देना है इन वर्ड्स को, जो जो कैटेगरी में ये आ रहे हैं उनको उसमें बांट देना है। तो नीचे जैसे कि मेटल, तो मेटल में क्या क्या आ जाएगा, कार, नाइफ और सीजर्स। फिर ऐसे वुड दिया है यानी लकड़ी, तो लकड़ी की क्या क्या चीज़ें आ जाएंगी, चेयर, टेबल और पेंसिल। रबड़, रबड़ से क्या क्या बना रहता है, balloon, eraser, toys. Cloth, cloth में क्या क्या आ जाएगा, शर्ट, ट्राउजर्स एंड कैप, ठीक है। तो ये सारी कैटेगरी में बदल गए।
तो आप ऐसे लिख लेना, ठीक है। तो नेक्स्ट है, what do you think is the naughtiest child in your class, describe her him in 5 lines. अब आपको क्या करना है, आपकी क्लास में कोई ना कोई नॉटी बच्चा तो ज़रूर होगा, तो बस उसके बारे में आपको 5 लाइन लिख देनी है। तो यहाँ मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे बता देती हूँ। तो जैसे फर्स्ट लिखा है मैंने, Sunny is the naughty boy in my class, यानी सनी हमारी क्लास में बहुत शरारती बच्चा है। ही सो टॉकेटिव, वो बहुत बातूनी है। He disturb other students of the class, वो हमारी क्लास के अदर स्टूडेंट्स को बहुत डिस्टर्ब करता है। He always make fun of other, वो हमेशा दूसरों का क्या करता है, मजाक उड़ाता है। He often beats his classmates, और वो अपने क्लासमेट्स को भी अक्सर मारा करता है, ठीक है। तो ऐसे इनके अलावा भी आप कोई भी 5 सेंटेंस आपको लिखने हैं, ठीक है, 5 लाइन का सेंटेंस लिखना है, या वो लड़की भी हो सकती है, लड़का भी हो सकता है, कोई भी शरारती बच्चा है उसके बारे में आपको लिख देना है। अभी नेक्स्ट देखते हैं से अलाउड। से अलाउड में क्या करना है, रिपीट करने हैं जो भी वर्ड्स दिए हैं उनको आपको बोलना है। Hard, yard, long, song, weighty, eighty, found, ground, ये सब बोलना है, प्रैक्टिस करना है। फन टाइम, अभी देखो फन टाइम है। Let's make a mosaic hat for your clown you need. अब आपको यहाँ क्या करना है, एक मोज़ेक हैट बनाना है, ये एक एक्टिविटी समझ लीजिए। तो इसके लिए आपको क्या-क्या चीज़ें चाहिए वो देखना है। मिरर्स या beads of different size and shapes, या तो आपको कांच चाहिए या बीड्स जो आती हैं वो चाहिए अलग-अलग साइज और शेप्स में। फेविकॉल होना चाहिए या ग्लू या गम, कोई भी चिपकाने के लिए चीज़ चाहिए। अ पीस ऑफ कार्डबोर्ड, एक कार्डबोर्ड का टुकड़ा होना चाहिए, ठीक है, और स्केच पेन, ठीक है। और मेथड क्या है इसका बनाने के, take a piece of old cardboard, take a piece of old cardboard, आपको एक पुराना कोई भी कार्डबोर्ड ले लेना है। अब draw a colourful pattern on it, अब उसमें कलरफुल पैटर्न बनाने हैं, ठीक है। और फिर क्या करना है, take glue gum and apply it on the surface and stick beads mirror pulses on it. अब आपको क्या करना है, जो भी आपने पैटर्न बनाए हैं उसमें ग्लू लगा देना है। फिर ग्लू के ऊपर आपको क्या करना है, कोई भी बीड्स या फिर जो भी आप, आपने लिया है, मिरर लिया है, वो आपको वहाँ चिपका देना है। Fold it into a cone, फिर उसको कोन की तरह बना देना है, जैसे आपने मेहंदी की कोन देखी होगी जो तिकोनी होती है, उसकी तरह बना देना है। And your lovely mosaic hat is now ready. अब आपका जो मोज़ेक हैट है वो रेडी है। आपने देखा होगा जो बर्थडे, किसी का बर्थडे होता है तो उसमें जो हैट होती है बस उसी तरह आपको ये हैट बनानी है, ठीक है। हम नेक्स्ट देखते हैं question, which country does your clown belong to, now complete the table below. अब आपको ये बताना है कि कौन सी कंट्री की क्या नेशनलिटी है। जैसे कि नेशन लिखा है एक, एक जगह और एक, एक जगह लिखा है नेशनलिटी, तो इंडिया का क्या हो जाएगा इंडियन, स्कॉटलैंड का स्कॉटिश, ऑस्ट्रेलिया का ऑस्ट्रेलियन, फ्रांस का फ्रेंच एंड जापान का जापानीज।
तो ये सारे हमारे क्वेश्चन आंसर्स हो गए, एक्सरसाइज हो गई। आई होप आपको समझ आया हो। अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you for watching.